फ्रेंड्स, मैं हूं Sneha, welcome to my channel for you and your child. साल 2021 में CBSE class 10th and 12th board exam देने वाले स्टूडेंट का रिजल्ट अब कुछ ही दिनों में आने वाला है। 25 जुलाई 2021 तक आपके सारे रिजल्ट्स कंपाइल हो जाएंगे। कुछ दिनों में आपका रिजल्ट भी पब्लिश हो जाएगा। तो आइए इस वीडियो में देखते हैं कि किस तरीके से आप अपने रिजल्ट को अपने मोबाइल पर ही देख सकते हैं और अपने Certificates भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो तरीका मैं बताने जा रही हूँ उससे ना केवल इस साल एग्जाम देने वाले स्टूडेंट्स अपना रिजल्ट देख सकते हैं और Certificates डाउनलोड कर सकते हैं, कि कोई भी स्टूडेंट्स अपने रिजल्ट को देखकर अपना Certificates डाउनलोड कर सकते हैं। जो मैं तरीका बता रही हूँ उससे रिजल्ट को देखने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी आपके सीबीएसई के रोल नंबर की। अगर आपको अपना सीबीएसई का रोल नंबर पता है तो ठीक है, नहीं तो आप अपने स्कूल को कांटेक्ट करके रोल नंबर ले सकते हैं। तो करना क्या है, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पर जाना है और वहां पर आपको टाइप करना है डीजी लॉकर। जब आप डीजी लॉकर क्लिक करेंगे तो आपके सामने डीजी लॉकर का ये एप्लीकेशन खुलकर आएगा। इसे आप अपने मोबाइल पर इंस्टॉल कर लें। ये एप्लीकेशन आपके मोबाइल पर इंस्टॉल होने के बाद ये इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा। यहाँ पर आपको ओपन पर क्लिक करना है। उसके बाद ये स्क्रीन आपके सामने आएगी। नीचे जब आप स्क्रॉल करेंगे तो ये सीबीएसई का लोगो आपको दिखेगा। इस सीबीएसई के लोगो पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये पेज खुलकर आएगा और अगर आपने इस पर पहले से अकाउंट बनाया हुआ है तो आप साइन इन करेंगे अपने रोल नंबर और पासवर्ड से, और अगर आपने अकाउंट नहीं बनाया है तो आप करेंगे क्रिएट अकाउंट। क्रिएट अकाउंट पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये फॉर्म आपके सामने खुलेगा। इसे आपको फिल करना है। फर्स्ट कॉलम में आपको अपना नाम लिखना है और वो नाम आपके आधार कार्ड से मैच होना चाहिए। उसके बाद आपको लिखना है डेट ऑफ बर्थ, और डेट ऑफ बर्थ भी जो आपका आधार कार्ड में है और आपने अपने रजिस्ट्रेशन में दिया है उससे मैच होना चाहिए। मेल, फीमेल, अदर, इस पर आपको मार्क करना है। अपना मोबाइल नंबर देना है। ध्यान रहे मोबाइल नंबर वही दे जो आपने सीबीएसई रजिस्ट्रेशन के टाइम दिया था। उसके बाद आपको बनाना है 6 डिजिट का सिक्योरिटी पिन पासवर्ड की तरह और इसे संभाल कर रखना है। नीचे आपको अपना ईमेल आईडी लिखना है वो, और आखिर में आपको अपना आधार नंबर इसमें डालना है। आधार नंबर डालने के बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे और आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। ये आपका अकाउंट बन गया। अब आगे से जब भी आप डिजी लॉकर को ओपन करना चाहेंगे तो उसके लिए आपको साइन इन पर क्लिक करना होगा। जब आप साइन इन हो जाएंगे तो आपके पास ये ऑप्शन खुलकर आएगा। इन ऑप्शन में से आपको वही ऑप्शन चुनना है जिसका रिजल्ट आपको देखना है या फिर उसकी सॉफ्ट कॉपी डाउनलोड करना है। फॉर एग्जांपल, अगर आपको क्लास 10 की मार्कशीट देखनी है तो आप क्लास 10 की मार्कशीट पर क्लिक करेंगे, 12 की देखनी है तो 12 की मार्कशीट पर क्लिक करेंगे। अगर आपको अपना पासिंग सर्टिफिकेट या कोई और डॉक्यूमेंट देखना है तो वो आप उस पर क्लिक करेंगे। अभी हमें देखना है क्लास टेंथ का रिजल्ट, तो उसके लिए हम क्लिक करेंगे क्लास टेंथ मार्कशीट। तो आप क्लिक करेंगे तो आपका नाम रिफ्लेक्ट होगा, वो आप मैच कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपना ईयर ऑफ पासिंग डालना है। ईयर ऑफ पासिंग डालने के बाद आपको अपना रोल नंबर डालना है। दोनों डिटेल्स को फिल करने के बाद आप गेट डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपकी मार्कशीट आपके सामने आ जाएगी। आप इसे या तो डायरेक्टली क्लास टेन मार्कशीट जहां पर लिखा हुआ है वहां पर क्लिक करेंगे तो आपकी मार्कशीट खुल जाएगी। अदरवाइज आप ये जो थ्री डॉट्स हैं उस पर आप क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पर आपको मिल जाएगा डाउनलोड का ऑप्शन। वहाँ से आप अपने मार्कशीट की पीडीएफ कॉपी डाउनलोड कर सकते हैं। जिन स्टूडेंट्स ने इस साल एग्ज़ाम दिया है उनके Migration Certificate और पासिंग सर्टिफिकेट अपलोड होने में कुछ और टाइम लग सकता है, लेकिन 2021 से पहले वाले स्टूडेंट्स अपने किसी भी सीबीएसई के डॉक्यूमेंट्स को आसानी से इस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास रोल नंबर नहीं है, आपके पास केवल रजिस्ट्रेशन नंबर है, तो उससे आप अपना रिजल्ट कैसे देख सकते हैं या फिर फ़ोन करके आप अपने रिजल्ट को कैसे देख सकते हैं, इसके बारे में डिटेल में जानने के लिए मेरे नेक्स्ट वीडियो को ज़रूर देखें। क्योंकि रोल नंबर अगर आपके पास नहीं है तो रजिस्ट्रेशन नंबर तो ज़रूर होगा, क्योंकि ये रजिस्ट्रेशन नंबर आपको क्लास नाइन्थ के टाइम ही मिल जाता है। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके काम की लगी होगी, तो इसे लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि स्कूल कॉलेज एजुकेशन से रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर मैं अपने चैनल पर आती हूँ। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.